कि अब अम कहा हां जा रहे हैं अब हम जो है चोई वाटरफॉल जा रहे हैं यह जो है ईैब बेक्षियाड से लिंक्रोड सब्सक्राइब कर दो दिखा दूं कि कैसा दिखता है तो देखिए काफी सुन्दर जगा है तो देखिए यहां पर जो है यासी की रानी का स्टेच्व भी लगाया गया है तो गाइज हैर इस दा छोई वाटरफॉल तो यह रहा हमारे पास छोई भाटरफॉल यार मैंने तो पहली बार देखा कि हमारे यहां भी इतना अच्छा भाटरफॉल होसकता है देखिया कितना सुद्र बाटरफॉल है do कि सब्स he laughed a देखिए नहीं होना का नाम ही गारण है तो देखिए हमारे लोके लेंगवेज में अभी जो ये नाले वैता हैं को गाड के बोला जाता है कि तो गाओं नाम भी घालै तो गाड गाओं से जो है ये पानी आता है तो यहां पर जो है जरने का निर्माण करता है इसको जो है छोई वाटरफॉल बोला जाता है तो देखिए कितनी सुन्दर जगा है दोस्तों कि यहां आके जो है ना मेरा दिल खुश कर दिया मुझे तो पता है था कि यहां पर भी कोई ऐसी जगा होगी तो यहां नहीं बोला कि हम जो है आपको छोई वाटरफॉल में ले जाएंगे तो मैंने सुचे थोड़ा से होना मैं वेड़ी होगा कोई छोई वाटरफॉल थोड़ा से लेकिन जब यहां पर देखा तो काफी सुन्दर वाटरफॉल है यह जो है ग्राम पंचायत कांड़ा व बनाए गया है तो आप बारिश के मौसम में भी यहां पर आ सकते हैं तो यहां पर जो है सुचना भी लगाई गई है है तो दो की पानी के नशक्त बना है उलंग ऑन करत को जरुहाना है उसकता है तो यहां देखिए रात को यहां पर लाइटनिंग भी होती है लाइटे लगाई गई है नीचे तो देखिए पानी के अंदर लाइटे भी लगाई गई है यह पानी जो है विल्कुल फ्रीज की तरह ठंडा है वाव तो गाईज हेर इस दा शोई बाटरफॉल एट बक्सियाड वैली वह वाटरफॉल से बाप्सियाड में पहुंच चुके है वह वाटरफॉल छे सो मीटर दूर है देखिलिमेटर से जादा है कौन सा नाला चमाणी नाला में जाएंगे जो की बेक्सियाड से कुछी किलमेटर दूर आगे चाल चौक रोड़ पर पड़ता है मंदी जो है पच्पन किलमेटर यहां से कुलुबाय का अंडवी जासकते आप एटी किलमेटर है तो नेर्चौक होस्पिटल जो है 43 किलमेटर यहां से ठीक है दोस्त जो इसका निगल चुक है घर की तरफ तो यहां पर जो है वक्सियाड मैं से कर रहा है रेस्ट होस्त वक्सियाड निकने किसी दे स्वर्निम क्या चलिवापसी में आपको दिखाते हैं कौन सा पार कहिए तो देखे काफी टूरिस्ट आता है चंड़ी गाड़ी है ठंडा वैदर रहता यहां का कोल कोल टेंप्रेटर कोल रहता है यहां का कोई गर पहुआज़ागा यहां आप जो बाइकर शोग के अपर देख सकते हैं महां नाग देख सकते हैं यहां पे जो है श्रीब टेंपल आ है अहां करवाते है डिक ओपन निचे जो है दोनों साइड़ एफल्स के गारडन है यहां तो गाइज यह है चमोनी नाला मंदरेगा टॉर तूरिजम यहां पर जितने भी वर्क होए ना टूरिजम को लेके वो मंदरेगा वालों ने ही किया हैं पंचाइट वालों ने ही किया हैं आईए गुमिये नहर चौक मंडी जिंजली चैल चौक रोड पे आपको यह बीच में मिल जाएगा चमोनी नाला शिवस्थली चमोनी न जिए बिलकुल ग्रीन सचाले बनाए गया है यहां पर दिखिए मुझे लगए हर्ट्स बगिरा बनने शुरू हो चुके यहां पर कितने सुंदर देवदार के वरिक्ष लगे हुए हैं तो काफी अच्छी देख रेकिन की की जा रही हैं वंशंकार जैब बोलेना तो बुम यह काफी शांत जगा है वोलेनाथ जो है मेडिटेशन कर रहे हैं तो आप भी जो है यहां पर मेडिटेशन कर सकते हैं वंशंकार मैं आपको पूरा दिखाऊंगा चारो तरफ से बिलकुल विचो बीच जो है वोलेनाथ की परतिमा स्थापित की गई है जै शंकर महरा की मंडी नेर्चोक चैलचोक कंडा वक्सियाड जंजैली शक्यारीदेवी के लिए यह जो रोड जाता है इसी रोड पे जो है कंडा स्टेशन से वक्सियाड की तरफ जो है चमोनी नाला पार्क है जै शंकर महरा राज अभी तो यहां पर बहुत सारा कुछ होना है मनाली के चमोनी नाला से आगे ही वक्सियाड की तरफ आपको जो एस वारनिम बाटी का मिलेगी कुछ इस प्रकार का है यहां पर बनाये हुआ है काफी सुंदर बाटी का है यह चलो वक्सियाड से जो एपको जैरो किलोमेटर यहां निचे जो एए आईटि आईवी है यह इसकी बहुत से श्यकारी टेंपल है यहां से 40 खीट किलोमेटर है एटीम भी है ये रहा रेंधार हली पैड वाव हली पैड है इसका नाम जो है रेंगलू दिया गया है का जिंजरी रोड शिकारीदेवी रोड